हे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं सोनम और मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूं Live Result face pack के बारे में कि कौन सा Face pack आपकी Skin के लिए ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ पर मैं अप्लाई कर रही हूँ Masoor daal face pack. इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है आपकी Skin Lightening के लिए। इसके इस्तेमाल से आपकी Darkness ख़त्म होती है और बहुत ही Skin स्मूथ हो जाती है, ब्राइट होती है। और अगर आप ग्लास Skin पाना चाहते हैं तो ये Masoor daal face pack बहुत ही हेल्दी होता है आपकी Skin के लिए और आपकी Skin को बहुत जल्दी रिपेयर करता है और उसे चमकदार बनाता है, ब्राइट बनाता है। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ Neem face pack. ये Face pack आपके फोड़े फुंसी वाले Skin के लिए या पिंपल वाले Skin के लिए, ऑयली Skin के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है, क्योंकि जितने भी पत्तों से बने हुए Face pack होते हैं या एलोवेरा Face pack है, ये जितने भी Face pack है फ्रेंड्स, वो पिंपल है, दाग धब्बे हैं, आपकी Skin पे बहुत ज़्यादा मुहासे निकलते हैं, फोड़े फुंसी हो जाते हैं या ऑयली Skin वाली प्रॉब्लम है, तो उसके लिए ये Face pack बहुत ही ज़्यादा कारगर है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है ये Face pack. तो चलिए हम यहाँ पर देखेंगे कि कौन सा Face pack ज़्यादा बेटर है। मैं इसे सूखने देती हूँ, तब तक आप सब्सक्राइब कर लो फ्रेंड्स, और मैं आपको यहाँ बताती हूँ कि इसे बनाना कैसे है। तो मैंने यहाँ पर लिया है Masoor daal का पाउडर। आप इसे आसानी से अच्छे से सुखा कर पाउडर बना सकते हैं या आप इसे एक घंटे के लिए भिगो दें और उसके बाद आप इसका पेस्ट बनाकर भी अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहे तो उसमें मिल्क भी ऐड कर सकते हैं, रोज़ वाटर ऐड कर सकते हैं, इससे और भी जल्दी आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। पर मैं यहाँ इसे पानी के साथ बना रही हूँ ताकि आपको इसकी प्रॉपर बेनिफिट्स पता चल सके कि कितना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद होता है आपकी Skin के लिए। जब भी इसका पेस्ट बनाएं आप इसे थोड़ा गाढ़ा सा बनाएं और ताकि अच्छे से अप्लाई कर सकें, और इसे लगाकर कम से कम इसे सूखने दें फ्रेंड्स। अगर नहीं सूखने दे सकते आप इसे, अगर आपके पास टाइम कम है तो कोशिश करें कि 15 से 20 मिनट तक तो ज़रूर ही अप्लाई करें ताकि आपको प्रॉपर इसके रिजल्ट अच्छे से मिल सके। कि दोनों ही Face pack बहुत ही हेल्दी है, बट हम यहाँ पर देखेंगे Live Result कि दोनों कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद है और इसके क्या-क्या असर होते हैं हमारे Skin पे। अब मैं यहाँ पे बनाने जा रही हूँ Neem face pack. तो Neem face pack बनाने के लिए आप नीम की पत्तियों को अच्छे से सुखा सकते हैं। आप चाहे तो इसे अच्छे से वॉश कर लेना फ्रेंड्स, उसके बाद थोड़ा सा धूप दिखाना, आप इसे 20 मिनट के लिए आप धूप में छोड़ दो ताकि थोड़े से हल्के से इसकी जो नमी है जो आपने वॉश किया है वो सूख जाए। उसके बाद इसे आप रूम में सूखने देना ताकि ये प्रॉपरली खुद से सूख जाए। उसके बाद आप इसका पाउडर बना सकते हैं और उस पाउडर का इस्तेमाल आप Face pack के लिए कर सकते हैं। और हाँ, आप चाहें तो इसकी ताज़ी पत्तियों को अच्छे से पानी से धो लें, उसके बाद उसे पीस लें और उसका पेस्ट बना लें और उसे अप्लाई कर सकते हैं। आप इसमें नींबू का रस ऐड कर सकते हैं, लेमन जूस ऐड कर सकते हैं, ऑरेंज जूस ऐड कर सकते हैं। ये सारे जो हैं फ्रेंड्स, जितने भी इस तरह से विटामिन सी वाले फ्रूट्स हैं वो ऐड कर सकते हैं। इससे आपकी पिंपल वाली प्रॉब्लम दूर हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने इसे पानी के साथ ही बनाया है ताकि आपको इसके भी प्रॉपर बेनिफिट्स पता चल सकें। तो ये प्रॉपर अब मेरा Face pack जो है सूख गया है और अब मैं आपको इसके Live Result दिखाने वाली हूँ आपके सामने ही इसे वॉश करके। सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना फ्रेंड्स और शेयर भी कर देना ताकि मैं आपके लिए इसी तरह से वीडियोस लेकर आती रहूँ। और मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगी फ्रेंड्स कि ये दोनों ही Face pack बहुत ही अच्छा है आपकी Skin के लिए, बहुत ही हेल्दी है। अगर आप ब्राइट Skin चाहते हैं और Skin पे लाइट चाहते हैं, चमकदार Skin चाहते हैं, स्मूथ Skin चाहते हैं, ग्लास Skin चाहते हैं, तो आप मसूर का Face pack अप्लाई करें। और यहाँ पर मसूर Face pack से थोड़ी सी Skin लाइट हो गई है, थोड़ा सा Skin चमकदार हो गई है। और दूसरी तरफ मैंने जो Neem ka face pack अप्लाई किया था उससे Skin थोड़ी सी आप देख सकते हो कि रंगत थोड़ी ज़्यादा साफ़ हुई है और प्रॉपर अंदर तक सफाई हो गई है और आपकी जितने भी Skin से ऑयल है वो निकल जाता है। तो पिंपल और दाग धब्बों वाली Skin के लिए Neem Face pack बहुत ही अच्छा है। तो आपको कौन सा Face pack ज़्यादा अच्छा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना। वीडियो में फिर मिलूंगी आपको एक नए वीडियो के साथ। Thank you so much friends, bye bye friends.